The popes exorcist फिर भी थोड़ी ठीक थी, बट इस मूवी ने न सिर्फ दिमाग खराब कर दिया बल्कि कान के पर्दे फाड़ के रख दिए, वो भी बिना किसी वजह के। Evil dead rise रिलीज हुई ऑल ओवर इंडिया में 21 अप्रैल 2023 को और ये सिर्फ रिलीज हुई इसकी ओरिजिनल English लैंग्वेज में, हिंदी में इसे डब ही नहीं किया गया। मतलब इतनी बड़ी बेवकूफ़ी कौन करता है भाई। इस मूवी को पहले एच बी ओ मैक्स पर रिलीज किया जाना था, बट वार्नर ब्रदर्स पिक्चर्स ने यह सोचा कि इसकी पॉजिटिव टेस्ट स्क्रीनिंग्स के बाद में इसे थिएटर्स में रिलीज करना चाहिए, जिसकी वजह से मेरे आठ सौ रुपए डूब गए और बदले में मिला क्या, ढेर सारा कान का दर्द। मूवी की स्टोरी थोड़ी हटके है। नॉर्मली हमने ईवल डेड के मूवीज में हमेशा सिटी के बाहर यानी कि सेक्लूडेड जगह में ईवल होते देखा है। मतलब नॉर्मली शहर से लोग ऐसे जगह जाते हैं, मगर इस मूवी में शहर में कांड होता है और उसे सेक्लूडेड जगह पहुंचाया जाता है। मूवी एक परिवार पर फोकस करती है जो कि किसी तरह अपनी जिंदगी चला रहे हैं, मगर तभी इस परिवार की माता जी को भूत पकड़ लेता है। कैसे पकड़ लेता है, क्यों पकड़ लेता है और ये परिवार इससे कैसे बचते हैं या बच पाते हैं भी या नहीं, और इसी दौरान हम क्या-क्या वॉयलेंट सीन्स, हॉरर्स होते हुए देखते हैं। कुछ इसी स्टोरी पर फोकस करती है मूवी जिसका नाम है evil dead rise.
Mom?
Mommy's with the maggots now.
First things first, इस मूवी को वार्नर ब्रदर्स पिक्चर्स कहते हैं कि ये कनेक्टेड है अपनी ओरिजिनल मूवी ईवल डेड से, जो कि ऑलमोस्ट 10 साल पहले 2013 में आई थी और कहीं ना कहीं इसके ओरिजिनल फर्स्ट पार्ट यानी कि 1981 में बनी ईवल डेड मूवी से भी कनेक्टेड है। बट मूवी देखने के बाद में हम ये गारंटी से कह सकते हैं कि ये एक तरीके की रिबूट है। मूवी में ईवल डेड के सारे एलिमेंट्स डाले गए हैं, जैसे ढेर सारा खून खराबा, मार काट और कॉमेडी एक्सेट्रा। बट पुराने ईवल डेड मूवीज में हॉरर भी था। लिटरली उस समय पर फट जाती थी इन मूवीज को देखकर, बट वो हॉरर इस मूवी में नहीं था। अगर था तो सिर्फ एग्जॉर्सिज्म के चैंटिंग में। पूरे मूवी में अगर किसी चीज से हमारी फटती है तो एग्जॉर्सिज्म के जो चैंट होते हैं सिर्फ वही सुनकर हालत खराब हो जाती है। और इसके अलावा frankly speaking throughout the movie मैं थिएटर में देख रहा था, हर कोई बस हंस रहा था, जो कि अगेन कहीं ना कहीं ईवल डेड के मूवीज का एक थीम भी है। But again evil dead movies में हॉरर भी होते थे, बट अनफॉर्चुनेटली इस मूवी में डरावने जैसा या हॉरर जैसा कुछ नहीं था। और ऊपर से मूवी का जो साउंड इफेक्ट था वो इतना तेज था कि मूवी देखते वक्त इरिटेशन हो रही थी। So a big thumbs down for the background sound effects. मतलब समझ सकते हैं भाई, हॉरर मूवी है, थोड़ा लाउड साउंड रखना चाहिए और उसके ऊपर से ईवल डेड की मूवी है, बट इतना लाउड कंटिन्यूस साउंड आप रखेंगे तो मूवी में डरने की बजाय हमारे कान में दर्द होगा और कहीं ना कहीं हम मूवी से इरिटेट हो जाएंगे, जो कि लिटरली इस मूवी को देखते वक्त मुझे फील हो रहा था। और अगर ये कम नहीं था तो इसके ऊपर मूवी में जो भी एक्टर्स थे वो लिटरली मूवी के एक्टिंग के साथ में जस्टिस नहीं कर रहे थे। जैसे लिली सुलिवन जिन्होंने मूवी में बेथ का काम किया है और गैब्रियला एक्यूलस जिन्होंने मूवी में ब्रिजेट का काम किया है, इनके एक्सप्रेशंस और एक्शंस सिचुएशन से मैच ही नहीं कर रहे थे। फॉर एग्जाम्पल, जैसे इनको पता होता है कि घर में कोई ईवल है और उससे किसी ना किसी तरीके से बचना है, बट ये लोग अचानक से उस सिचुएशन से गायब हो जाते हैं और उसे हैंडल नहीं करते और सोचते हैं कि भाई एक काम करो, इसमें ईवल है, रुको मैं थोड़ा अपना एक्स वाई जेड काम कर लेती हूँ, उसके बाद में इसे हैंडल करती हूँ। और उसके ऊपर से जो इन लोगों का एक्सप्रेशन होता है हॉरर सीक्वेंसेस का, वो तो मतलब बिल्कुल भी सिचुएशन से मैच नहीं कर रहा था। सो कहीं ना कहीं ये फैक्टर्स मूवी में हमारा इंटरेस्ट कम कर रहे थे। अब इतने टाइम के बाद में जब मैंने एक हॉरर मूवी देखी थी पोप्स एग्जॉर्सिस्ट, तो मैं कहीं ना कहीं डिसअपॉइंट हुआ था, बट उम्मीद थी कि भाई evil dead rise आने वाली है, इसमें कुछ ना कुछ फाड़ने वाली सीन्स तो होंगे ही होंगे, पर अनफॉर्चुनेटली ऐसा बिल्कुल भी नहीं था और हम डिसअपॉइंट हो जाते हैं। और इसीलिए इन सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए अनफॉर्चुनेटली अगेन मुझे इस मूवी को भी रेट करना पड़ेगा अ सिक्स आउट ऑफ टेन। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि रिव्यू पसंद आया होगा आपको। अगर आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना ना भूलें। ऐसे और ढेर सारे रिव्यूज़ को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Until then take care.